Hello Friends, Welcome back to my YouTube Channel तो Friends, आज की इस वीडियो में मैं अपनी गाड़ी का जो कंडेंसर है उसे क्लीन करने वाला हूँ क्योंकि Friends, जो गाड़ी की कूलिंगा उसे इंक्रीज करने के लिए जो गाड़ी का कंडेंसर है उसे क्लीन करना ज़ूरी होता है और आज की इस वीडियो में मैं अपनी गाड़ी की कूलिंग को बढ़ाने के लिए ही जो गाड़ी का कंडेंसर है उसे क्लीन करने वाला हूं झाल झाल तो फ्रेंस गाड़ी का जो बंपरा उसे हटाने के बाद आप कंडेंशर की कंडिशन देख सकते हैं तो फ्रेंस इसे मैं जितना क्लीन करूँगा उतनी ज्यादा मेरी गाड़ी में जो कूलिंगा वो इनक्रीज हो जाएगी तो फ्रेंस जब कैमिकल आप लगाएंगे तो उसके बाद इसमें फोर्म बर्ना शुरू हो जाएगी क्योंकि फ्रेंस जो फिनस के अंदर की जो डेस्ट वह सारी जो यह फोर्म के साथ बाहर आ जाती है तो उसके बाद अपना कंडेंसर हा वो अंदर से भी अच्छी तरह क्ली झाल झाल तो फ्रेंस, गाटी का जो ऐकदम से कलीन हो चुका है, तो अभी जो मेरी गाटी में कूलिंगा वो पहले से काफी जादा निग्रीज हो जाएगी, तो फ्रेंस, अगर आप लोग भी अपनी किसी भी काटी का जो कंडेंसर कलीन करना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को देखे अपनी गाड़ी का भी condenser clean कर सकते हैं तो thank you friends for watching my video watch the next video, subscribe my youtube channel